देखिए, लगभग 4000 स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका मामला भी कोर्ट में चल रहा है, सुनवाई होनी है। लगभग 1800 स्टूडेंट वो हैं जो कतार में हैं जिनका वेटिंग जारी होना है। इन दोनों ही वर्ग को क्या राहत कब तक मिलने की संभावना?
तो इसमें कोई 22 क्वेश्चन जिनके ऊपर रिव्यू के ऊपर कोर्ट में केस चल रहा है और जहाँ तक बोर्ड का सवाल है, करीबन हज़ार से ऊपर बच्चे हैं जिनको हमने अभिशंसा करके भिजवाना है और करीबन चार हज़ार बच्चे हैं जो कि ऑलरेडी हमारे द्वारा भेजे जा चुके हैं, जिनको नियुक्ति मिलनी है level 1 के। इसमें सिर्फ परेशानी ये होती है कि जब भी कोई एक ऐसा केस होता है जो कि कोर्ट में विचाराधीन होता है, उसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता है। हम सिर्फ एक अच्छी पैरवी करा सकते हैं, डबल ई साहब को लगवा सकते हैं और हमने वो पूरी कार्रवाई की हुई है। सिर्फ ये कि इसमें ये परेशानी है कि कई बार वो उसकी तारीखें बदली हो गई हैं और इसमें कुछ हद तक कुछ अभ्यर्थी जिम्मेवार हैं जिन्होंने इस कोर्ट में विचार कोर्ट में विचाराधीन केस के अंदर दखलंदाजी करने की कोशिश की, जिसकी वजह से काफ़ी डिले हुआ और किसी कोर्ट के अंदर उसको उन्होंने उस केस को एक्सेप्ट करने से मना भी कर दिया। तो मुझे ये यही रिक्वेस्ट कर सकता हूँ मैं अभ्यर्थियों से कि वो दखलंदाजी ना करें, कोर्ट की जो प्रक्रिया उसको जारी होने दें। आपको विश्वास दिलाता हूँ कि हमारी तरफ से पूरी कोशिश होगी और मुझे यही उम्मीद है कि शिक्षा निदेशालय भी यही कोशिश कर रहा है कि अच्छी पैरवी हो और जितना जल्दी हो सके इसका समाधान निकले। अभी मुझे पता लगा कि डबल ए जी साहब की तबीयत थोड़ी सी नाजायज़ है, वो नाजायज़ मतलब यानी कि बीमार हैं और उसके वजह से कुछ डिले की संभावना है। तो उम्मीद करते हैं कि वो जल्दी ठीक हो जाएंगे और जल्दी से उसकी तारीख नई होगी और जल्दी से बच्चों को न्याय मिलेगा।
level 1 की 1900 कुछ सीटों पर जो वेटिंग जारी होनी है, उसके लिए एक ऐसा मैसेज, क्योंकि वो लगातार परेशान हो रहे हैं और दर दर भटक रहे हैं कि वेटिंग कब तक आएगी, उनको एक जवाब मिल जाए ताकि वो परेशान होने से बच।
नहीं, वेटिंग तो मूल पद के बाद ही आती है, तो उसके बारे में तो क्या, कुछ भी कहना उचित नहीं होगा। हम सबको पहले मूल पद को क्लियर करना होगा, फिर वेटिंग आएगी, तो उनको अभी थोड़ा ध्यान रखना पड़ेगा।
एक सवाल जो इन 4000 अभ्यर्थियों के मन में ही नहीं, नौकरी लगे हुए उन अभ्यर्थियों के साथ ही मेरे मन में भी है, यदि फैसला याचिकाकर्ता के पक्ष में आता है तो जो कम अंक वाले अभ्यर्थी लगे हुए हैं क्या वो हटेंगे या फिर पदों की संख्या बढ़ेगी? ये एक संभावना का सवाल है सर कि यदि याचिकाकर्ता के पक्ष में फैसला आता है तो क्या परिस्थितियां रह सकती हैं?
तो ऐसे केसेस में कुछ भी पहले से बोलना उचित नहीं होता है, क्योंकि जब ये केस कोर्ट में विचाराधीन है तो उसके बारे में टिप्पणी करना अनुचित होगा। लेकिन ऐसा ही एक केस है एल एस ए का, यानी कि पशुधन सहायक का, जहाँ पर कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसला दिया था अब याचिकाकर्ता के पक्ष में, और उसकी वजह से हम एल एस ए का रिजल्ट रिवाइज कर रहे हैं और इसमें चूँकि रिवाइज कर रहे हैं और कोर्ट का फैसला इस तरह का है कि कुछ बच्चों के अंक बढ़ेंगे तो वो बच्चे मेरिट में ऊपर आ जाएंगे और कुछ बच्चे जो ऑलरेडी अपॉइंटेड हैं या मेरिट में ऑलरेडी थे उनके मार्क्स कम हो जाएंगे तो वो नीचे आ जाएंगे। लेकिन उन बच्चों का भविष्य क्या होगा, शायद ये फैसला तो सरकार को करना होगा और उनको निर्णय करना होगा कि यदि इसमें वैकेंसीज अवेलेबल हैं और उन बच्चों को एब्जॉर्ब कर सकते हैं तो ये फैसला सरकार कर सकती है। हमारी तरफ से हम अभिशंसा करके भेजेंगे पशुधन सहायक बच्चों के, जो कि नए बच्चे, जो नए अभ्यर्थी जो मेरिट में ऊपर आएंगे, लेकिन इसके बारे में ज़्यादा कहना उचित और नहीं होगा।